Hello guys, हमारे इस चैनल पर एक बार पुनः आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्रतिस्थापन विधि द्वारा समाकलन किस प्रकार से ज्ञात किया जाता है। तो आइए, जैसा कि आप बोर्ड पर देख रहे हैं, प्रतिस्थापन विधि द्वारा समाकलन, Integration by Substitution Method. इसके लिए क्या महत्वपूर्ण नियम है? वैसे तो अनुभव ही इसमें महत्वपूर्ण नियम होता है, लेकिन फिर भी मैं आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर एक नियम लिखा हुआ है जिसे आपको ध्यान से पहले समझना है। जब कोई फलन दो या दो से अधिक फलनों के गुणनफल या भागफल से बना हो तो उसके उस भाग को t मानना चाहिए जिसका अवकलज भी उसमें उपस्थित हो। यहाँ t से तात्पर्य t के अतिरिक्त हम अल्फा, थीटा या बीटा को भी मान सकते हैं, लेकिन मोस्टली हम t या थीटा मानते हैं। ये कहना क्या चाहता है इसे आप समझ लीजिए। इसके लिए पहले एक बार फिर से स्टेटमेंट पढ़ लीजिए। जब कोई फलन दो या दो से अधिक फलनों के गुणनफल या भागफल से बना हो तो उसके उस भाग को t मानना चाहिए जिसके जिसके अवकलज भी या जिसका अवकलज भी उसमें उपस्थित हो। तो देखिए, जिसे मैं यहाँ पर आपको इसी बात को एक उदाहरण लेकर समझाऊंगा तो आपको ये बात बेहतर तरीके से समझ में आएगी। तो देखिए, मैं यहाँ एक उदाहरण आपके सामने ले रहा हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिख दिया sine x cos x d x. अब ये दो फलनों का गुणा है। देखिए, जब कोई फलन दो या दो से अधिक फलनों का गुणनफल हो या भागफल हो, तो देखिए यहाँ गुणनफल है, तो इसमें क्या लिखा है, उसके उस भाग को t मानना चाहिए जिसका अवकलज भी उसमें उपस्थित हो। तो यहाँ पर यदि हम sin x को t मान लेते हैं तो उसी का अवकलज उसमें उपस्थित है, cos x के रूप में है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए इस पार्ट को हम क्या मान लेंगे, t या थीटा कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन सामान्य वे में हम t मानते हैं, तो इस पार्ट को हम t मानेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको यहाँ पर सोल्व करके आपको दिखाता हूँ। मेरे पास स्पेस कम है, लेकिन मैं यहाँ पर इसको आपको सोल्व करके दिखा रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल इसको हमने लिख लिया sine x cos x d x. इस पार्ट को हम t मान लेते हैं, माना sine x equal to t, then इसका डिफरेंशियल करेंगे तो क्या, जिसको भी t मानते हैं उसका डिफरेंशियल आपको हमेशा करना होता है, ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो मैं sin x का डिफरेंशियल यहाँ पर कर देता हूँ तो वो होता है cos x। उसके बाद यहाँ t का डिफरेंशियल करेंगे तो ये आ जाएगा d t by d x, d t by d x आएगा। लेकिन ये dx यहाँ नहीं रखते, हम इसको इधर लेके आ जाते हैं तो हमारे पास हो जाता है डी एक्स, यानी overall cos x d x d t हो जाएगा। तो इसमें जहाँ जहाँ cos x D x है वहाँ क्या लिख देंगे डी टी, और जहाँ जहाँ साइन एक्स है वहाँ क्या लिख देंगे टी। तो देखिए हमारा ये सवाल क्या हो जाता है, I equal to sine x को क्या मानेंगे टी, तो ये लिख देखिए साइन एक्स को हमने लिख दिया टी, और कोस एक्स डी एक्स को क्या मान लेंगे डी टी। अब देखिए ऐसा करने पर हमारा जो सवाल है जो इस तरह से बहुत कॉम्प्लिकेट दिख रहा था वो मानक रूप में बदल गया है। अब मानक रूप में मतलब आपने पढ़ा होगा x का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो इंटीग्रेशन करते हैं तो क्या हो जाता है एक्स स्क्वायर बाय टू हो जाता है। लेकिन यहाँ x न होकर क्या है t है, तो हम यहाँ t का इंटीग्रेशन करें तो क्या जाएगा t square by two plus c, ऐसा हम लिख सकते हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से हम इस बेसिक कॉन्सेप्ट का यूज कर सकते हैं। आइए कुछ और एग्जाम्पल भी हम आपको करके दिखा देते हैं। यहाँ पर हम एक अन्य एग्जाम्पल और लेते हैं जिससे आपकी कॉन्सेप्ट और क्लियर होगी। आइए हम यहाँ लेते हैं, जैसे for example two x into e to the power x square d x. ये आपको सवाल देख देखकर बड़ा कठिन लग रहा होगा, लेकिन यहाँ पर इस विधि का हम उपयोग कैसे करेंगे, प्रतिस्थापन विधि का उपयोग कैसे करेंगे। तो देखिए यहाँ फलन दो फलनों का गुणा है और उसके ऊपर भी क्या एक्स स्क्वायर पावर लगी हुई है, दो या दो से अधिक फलनों से मिलकर बना हुआ है, जैसा कि आप देख ही पा रहे हैं। परंतु आप एक बात ध्यान दीजिए, एक्स स्क्वायर जो है ई की पावर एक्स स्क्वायर है, उसको फोकस कीजिए। उसको क्या फोकस कीजिए कि एक्स स्क्वायर है, इसका डिफरेंशियल जो होता है वो क्या होता है टू एक्स है, और टू एक्स इसके अंदर मौजूद है, इसलिए एक्स स्क्वायर को ही हमें क्या मान लेना चाहिए, टी मान लेना चाहिए। तो आइए देखिए हम इसको सोल्व करके आपको दिखा दे रहे हैं। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो माना x square equal to t, और जिस पार्ट को टी मानते हैं उसका डिफरेंशियल करना होता है, तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, और फिर ये d t by d x, वो डी एक्स हम हमेशा यहाँ लिखते हैं क्योंकि इस पार्ट को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा। तो देखिए हमारे पास टू एक्स डी एक्स इसमें है क्या ऊपर, तो है टू एक्स और ये डी एक्स है। इस पूरे पार्ट को क्या लिखेंगे डी टी, और एक्स स्क्वायर वाले पार्ट को क्या लिखेंगे टी। तो हमारे पास यही प्रॉब्लम जो है इसको मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, वो इस तरह से बन जाएगी। आ, ये e to e to the power x square है, उस एक्स स्क्वायर को हम लिख देंगे टी, और बाकी जो टू एक्स है और डी एक्स है वो मिलकर डी टी हो गया। अब देखिए ये मानक रूप में बदल चुका है। आपने मानक रूप का फॉर्मूला पढ़ा है, e to the power x d x का इंटीग्रेशन पढ़ा है, अब ये x के रूप में ना होकर t के रूप में है, तो e to the power t का डिफरेंशियल इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, e to the power t plus c। लेकिन इस e e to the power t t को वापस रिटर्न करेंगे, वो क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर, तो e की power x square plus c। तो इस तरह से इसका इंटीग्रेशन ये हो जाता है। यही प्रक्रिया हमें और बेहतर तरीके से समझ में आए, इसके लिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। पहले हम कुछ सामान्य एग्जाम्पल लेकर आपको आधारभूत प्रतिस्थापन विधिया विधि को समझाना चाहते हैं। तो आइए यहाँ पर एक एग्जाम्पल और देखिए। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में है log x अपान x है और उसका इंटीग्रेशन करना है। तो देखिए यहाँ पर पूरा जो फलन है, वही बात आ रही है कि जब कोई फलन दो या दो से अधिक फलनों के गुणनफल या भागफल में हो, तो देखिए यहाँ पूरा फलन है वो दो फलनों का भागफल है और इसको सोल्व करने के लिए आ, हम यहाँ पर प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे। और वास्तव में प्रतिस्थापन विधि का उपयोग क्यों कर रहे हैं कि हमेशा हमें हर से बचना चाहिए, जहाँ तक हो संभव हो सके प्रति इंटीग्रेशन की प्रक्रिया यानी समाकलन की प्रक्रिया में हमेशा हर को हटाने का प्रयास करना चाहिए। यही समाकलन को सीखने का मूल मंत्र है। तो आइए हम यहाँ पर किस पार्ट को टी माने। देखिए हमने कहा उस भाग को टी मानना चाहिए जिसका अवकलज भी उसमें उपस्थित हो। तो देखिए log x का आप यदि देखेंगे तो log x का डिफरेंशियल यदि हम करें तो log x का जो डिफरेंशियल होता है वो वन अपान एक्स होता है और ये वह इसके अंदर मौजूद है, इसलिए हम यहाँ पर मौजूद कैसे हैं, देखिए इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं integration log x into one upon x d x, ऐसा भी हम लिख सकते हैं। तो देखिए log x का डिफरेंशियल इसी के अंदर मौजूद है, इस पूरे फंक्शन के अंदर, log x को हम t मानेंगे। तो यहाँ पर हम log x को t मान लेते हैं। मैं इस पार्ट को इधर सोल्व करके आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर हम क्या मानेंगे, माना log x equal to t, तो यहाँ पर one upon x, one log x का डिफरेंशियल वन अपान एक्स, क्योंकि जिस पार्ट को आप t मानते हैं उसका डिफरेंशियल करना होता है। तो log x को डिफरेंस को t माना गया इसलिए इसका डिफरेंशियल करेंगे तो वन अपान एक्स आएगा, और t का डिफरेंशियल करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू x तो dt by D x आएगा। उस dx को हम किधर ले आएंगे, इधर ले आएंगे। तो ये क्या हो गया, one upon x d x, उसे क्या लिखेंगे dt। क्या दिखाई दे रहा है, क्या ये दिखाई दे रहा है। इस पार्ट को हम क्या लिखेंगे dt। तो आइए, अतः हमारा ये जो प्रॉब्लम है वो इसके बाद यहाँ पर इस तरह से हो जाएगा, integration Log x जो है उसे क्या लिखेंगे, t, और one upon x d x को क्या लिखेंगे, dt। अब आप देख पा रहे होंगे t का इंटीग्रेशन मीन्स वही प्रोसेस है जो x का इंटीग्रेशन जो होता है विथ रिस्पेक्ट टू x क्या होता है, x square by two. अब यहाँ ये फंक्शन x के रूप में ना होकर t के रूप में है, तो t का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, मेरे पास स्पेस कम है इसलिए मैं इधर ही कर दे रहा हूँ, तो यहाँ पर t का इंटीग्रेशन हो जाएगा t square by two plus c। अब आप t के स्थान पर चाहे तो जो आपने शुरुआत में माना था वो लिख सकते हैं, t को क्या लिख सकते हैं, log x। तो यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ इसको इधर log x, t जहाँ लिखा वहाँ क्या लिखना है, log x का square by two plus c। तो इस तरह से आपने देखा कि हमने आपको प्रतिस्थापन विधि द्वारा समाकलन कैसे ज्ञात करते हैं इसको समझाने का प्रयास किया है। इस वीडियो को आप बेहतर तरीके से देखें, पूरे इत्मीनान से देखें। मेरी गारंटी है कि आपको प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन करना का तरीका आ जाएगा। यदि आप एक बार में नहीं समझ पाते हैं तो वीडियो को दोबारा देखें और पूरी प्रक्रिया को समझने की कोशिश करें। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।